Hello and welcome everyone, आप सभी का मेरे आज के इस वीडियो में बहुत बहुत स्वागत है। सो फ्रेंड, कैसे हैं आप सभी? आई होप आप सभी अच्छे होंगे। आज के वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ एक foundation का रिव्यू एंड चलिए स्टार्ट करते हैं एंड देखते हैं आज मैं आपके लिए कौन सा foundation लेकर आई हूँ रिव्यू के लिए एंड उसकी डिटेल्स भी देखेंगे। तो स्टार्ट करते हैं आज का अपना ये वीडियो। सो गाइस, आप देख सकते हो ये है आपका foundation और ये है ब्लू हेवन का ऑयल कंट्रोल मैट foundation, जैसे कि आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा। एंड गाइस, ये इसकी जो बॉटल है वो ग्लास की है एंड इसका वेट बहुत ज़्यादा है अदर foundation के हिसाब से। एंड अगर आप इसे परचेज कर रहे हो तो गाइस इसे बहुत ही ध्यान से आपको ओपन करना है एंड अपने हैंड पर होल्ड करना है। ये स्लिप हो सकता है क्योंकि इसका वेट बहुत ज़्यादा लग रहा है मेरे को, बहुत ज़्यादा हैवी। एंड इसकी और डिटेल्स आप देख सकते हो, ये आपके फेस पर एट आवर तक स्टे करेगा एंड ये वाटर प्रूफ नहीं है। एंड इसमें है आपको मिलता है एस पी एफ फिफ्टी, यानी कि जब अगर आप बाहर जा रहे हो तो आप इसको लगा सकते हो। ये आपको सन से प्रोटेक्ट करने का काम करेगा एंड इसे नॉर्मल टू ऑयली स्किन वाले यूज कर सकते हैं, जिसके आप देख सकते हो डिटेल्स। ऑयली स्किन वाले उनके फेस पे ऑयल निकलता है तो वो इस foundation को यूज़ कर सकते हैं और नॉर्मल वाले भी यूज़ कर सकते हैं, जिसकी आप देख सकते हो इस पर लिखा हुआ है। अब चलते हैं इसके इस तरफ। तो गाइस इसके इस तरफ इसको यूज़ करने का तरीका दे रखा है। उससे पहले हम इसकी एमआरपी की बात करें तो गाइस ये है हंड्रेड रुपीज़ का, पर मैंने को अस्सी रुपये में ये रिसीव हुआ है। अगर आप परचेज कर रहे हो तो हो सकता है इसका प्राइस ऊपर नीचे हो जाए। एंड आप देख सकते हो इसकी जो शेल्फ लाइफ है वो है 2021 से लेकर आपको तीन साल तक आप इसको यूज़ कर सकते हो। एंड इसकी जो क्वांटिटी है वो है थर्टी एम एल, यानी कि तीस एम एल आपको इसकी क्वांटिटी मिल जाती है। अब बात करते हैं इसको लगाना कैसे, इसको यूज़ कैसे करना है। तो गाइस आपको सबसे पहले अपने फेस को क्लीन करना है एंड मॉइस्चराइज करना है। क्लीन आप फेस वॉश कर सकते हैं, उसके बाद टोनिंग एंड मॉइस्चराइज जो आपके फेस को सूट करता हो, ठीक है। उसके बाद आपको एक हैंड पर, यानी कि आपने उल्टा हैंड करना है कुछ इस तरह से। देन आपको दो तीन ड्रॉप लेनी है और आपको हल्के हाथों से अपने फॉरहेड, चेक्स, नोज आपको कवर करना है, ठीक है। अगर उसके बाद इसको जो सेट करना होता है, सेट जो करना होता है इसमें लिखा हुआ है blue heaven oil control compact for a long lasting matte look, यानी कि अब इसके बाद आपको इनका जो कॉम्पैक्ट है ऑयल कंट्रोल वाला वो आपको फेस पर लगाना है। देन उसके बाद जो आपका foundation है एंड कॉम्पैक्ट से लॉक हो जाएगा, तो अच्छा है। एंड ये है मेड इन इंडिया, इंडिया का ये ब्रांड है जिसकी आप देख सकते हो। एंड अब मैं इसे ऊपर से ओपन करती हूँ क्योंकि ऊपर से ओपन ही होना है। इसमें आपको मिलता है कुछ इस तरह का स्पैचुला एंड इसकी कंसिस्टेंसी आप देख सकते हो। मैं आपको उल्टे हैंड पे लगा के दिखा रही हूँ। इसकी कंसिस्टेंसी बहुत ज़्यादा थिक है, यानी कि आपको इससे पहले आपको मॉइस्चराइज लगाना ज़रूरी है, बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि इसकी कंसिस्टेंसी जब आप फेस पे लगाओगे तब आपको पता चलेगा। अभी हैंड पर इतना नहीं दिखेगा, लेकिन <clears throat> थिक है, इसलिए इसमें लिखा हुआ है कि आपको पहले आपको मॉइस्चराइज लगाना है, देन आपको ये foundation लगाना है। और आप देख सकते हो फ़र्क। सो गाइज इसमें आई थिंक दो शेड अवेलेबल हैं। मेरा जो शेड है वो नेचुरल है और आई थिंक मैं एक बार और चेक कर लूँगी इसमें अवेलेबल है कि नहीं है। अगर होगा तो आपको साइड में दिख रहा होगा। एंड अगर जब आप इसको यूज़ करोगे तो आपको इसे अच्छी तरह से शेक करना है, देन आपको इसको यूज़ करना है। सो गाइज ये था आज का हमारा प्रोडक्ट रिव्यू। आई होप आपको अच्छा लगा हो। एंड लास्ट, अगर आप इसको कहीं भी लेना ले जाना चाहते हो तो आप ले जा सकते हो। ये बहुत छोटा सा है, एक ट्रैवल फ्रेंडली प्रोडक्ट है ये। तो गाइस बहुत अच्छा foundation है, आप यूज़ कर सकते हो, डेली यूजेस में यूज़ कर सकते हो। अगर आप बाहर जा रहे हो तब भी आप इसे यूज़ कर सकते हो, क्योंकि ये इसमें जो है एस पी एफ फिफ्टी है जो आपको सन से प्रोटेक्ट करने का काम करेगा। तो गाइस ये था हमारा आज का रिव्यू। आई होप आपको अच्छा लगा हो। अगर आप इसको परचेस करना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको परचेस लिंक मिल जाएगा। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.